Hello everyone, welcome to sprinkle with sneh. तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर डिश जिसका नाम है chicken dum biryani. According to Google, India में सबसे ज़्यादा ऑर्डर की जाने वाली डिश है ये। तो मोस्टली रेस्टोरेंट में बिरयानी जो है इंस्टेंट बनती है और बहुत कम ऐसे रेस्टोरेंट होते हैं जहाँ पे अच्छी बिरयानी मिलती है। तो जल्दी से बनाते हैं हम इसे with all the tips and tricks.
तो यहाँ पर एक बोल में लिया है मैंने चिकन, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दही। तो दही आपका गाढ़ा होना चाहिए। अगर आपके पास गाढ़ा दही नहीं है तो आप मसलिन के कपड़े में दही को दो तीन घंटे के लिए हैंग करके छोड़ दें तो दही का एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ कटे हुए प्याज।
और अब इसमें डालेंगे बरिस्ता फ्राइड अनियंस, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, नमक, पुदीना के पत्ते, लहसुन अदरक का पेस्ट। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैरिनेट करने के बाद आपको इसे पाँच छः घंटे के लिए फ्रिज में रखना है। तो मैरिनेशन बहुत ही इम्पॉर्टेंट है बिरयानी के अंदर। मैरिनेशन से चिकन जो होते हैं वो सॉफ्ट हो जाते हैं, टेंडर हो जाते हैं और जो स्पाइसेस हमने इसके अंदर ऐड किए हैं वो सारे चिकन के अंदर तक चले जाते हैं।
तो इससे चिकन जूसी और टेंडर बनता है। तो अब हम इसे पाँच छः घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे।
और यहाँ पर मैंने लॉन्ग ग्रेन राइस का यूज़ किया है, जिसे मैंने ट्वेंटी से थर्टी मिनट के लिए सोक करके रखा है। और यहाँ पर मैंने गरम दूध में Kesar को भी सोक करने के लिए रखा है आधे घंटे के लिए। और पानी जब अच्छे से बॉयल हो जाए तो हम राइस को पानी के अंदर डाल देंगे। और यहाँ पर पानी में मैं डाल रही हूँ थोड़े खड़े गरम मसाले। और अब इसमें डालेंगे नमक, थोड़ा घी। और यहाँ पे राइस को सिर्फ सेवेंटी परसेंट तक कुक करना है, तो बहुत ही ध्यान देना है आपको यहाँ पे,
क्योंकि राइस कब सेवेंटी से एटी परसेंट तक कुक हो जाते हैं पता भी नहीं चलता।
तो बिरयानी की जो खूबसूरती है वो पूरी तरह से चावलों पे ही डिपेंड करती है। ना चावल टूटने चाहिए, ना चावल एक दूसरे से चिपकने चाहिए। और यहाँ पर मेरे चावल हो गए हैं रेडी सेवेंटी परसेंट तक। और यहाँ पर मैंने इसका सारा पानी निकाल लिया है।
तो आप देख सकते हैं चावल कितने खिले खिले से लग रहे हैं। और यहाँ पे हम अनियंस को डीप फ्राई कर लेंगे। तो इसे बरिस्ता भी बोलते हैं, फ्राइड अनियंस को। तो गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करना है और इसे बाहर निकाल लेना है। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई में डाला है ऑयल और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़े से खड़े गरम मसाले। और अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन जो हमने पाँच छः घंटे के लिए फ्रिज में रखा था। तो यहाँ पर चिकन को पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे ताकि मसालों का जो कच्चापन है वो निकल जाए इसमें से। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च, जिसके सीड्स मैंने निकाल लिए हैं क्योंकि मुझे ज़्यादा स्पाइसी नहीं चाहिए। और ग्रीन चिलीज़ का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बिल्कुल फ्रेश टेस्ट आता है बिरयानी के अंदर, तो ये आप ज़रूर डालें। तो अब मैं इसे कवर करके रख देती हूँ दस मिनट के लिए ताकि ये स्टीम से अच्छे से कुक हो जाए। तो अब यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं, अब हम इसका कवर हटा लेते हैं। तो चिकन जो है वो अच्छे से कुक हो चुके हैं, मैंने कोई भी इसमें एडिशनल पानी नहीं डाला है। स्टीम और मैरिनेशन के पानी से ही ये कुक हो जाते हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ एवरेस्ट का शाही बिरयानी मसाला, जो ईज़िली अवेलेबल है मार्केट में। और अब इसे दो से तीन मिनट के लिए स्टर करते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस मसाले को। और यहाँ पर हमारा चिकन जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। और यहाँ पे आपको नमक थोड़ा और ऐड कर लेना है दोबारा से, क्योंकि राइस के पानी को जब हम स्टेन करते हैं तो बहुत सारा नमक निकल जाता है और राइस में नमक कम होता है, तो इसीलिए ये करना है। तो यहाँ पर मैंने राइस की एक लेयर लगा ली है और सेकेंड लेयर जो है वो हम चिकन की डालेंगे। और जब चिकन की लेयर कंप्लीट हो जाए तो उस पर दोबारा से एक राइस की लेयर डालेंगे। और ये राइस की लेयर जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब इसके ऊपर हम फिर से एक चिकन की लेयर डालेंगे इस तरह से। और यहाँ पे चिकन की लेयर भी कंप्लीट हो चुकी है। तो ये लास्ट लेयर मैं डाल रही हूँ वो है राइस की। तो यहाँ पे लास्ट लेयर है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे घी जो मैंने मेल्ट कर लिया है। तो घी से बहुत अच्छी खुशबू आती है बिरयानी के अंदर।
और अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। और अब इसके ऊपर डालेंगे बरिस्ता फ्राइड अनियंस। तो ये फ्राइड अनियंस आप थोड़े बचा के रख लेना, ये गार्निशिंग के टाइम पे काम आएंगे। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ केवड़ा एसेंस। तो केवड़ा एसेंस और Kesar की खुशबू के बिना बिरयानी बिरयानी नहीं हो सकती, तो बहुत इम्पॉर्टेंट है ये। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ दूध में सोक किया हुआ Kesar, जो मैंने आधे घंटे के लिए सोक करके रखा था। बिरयानी जो है वो एक रॉयल ऑथेंटिक डिश है जो मुग़ल्स के रॉयल किचन में डेवलप हुई है, इसलिए इसके इंग्रेडिएंट भी रॉयल हैं, जैसे घी, Kesar एंड ऑल। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ फूड कलर, जिसे मैंने पानी के अंदर घोल लिया है। तो आप इसे गैप में इस तरह से डाल दें ताकि आधे चावल आपके वाइट दिखेंगे, आधे येलो दिखेंगे। तो अब यहाँ पे बिरयानी की जो लेयर्स हैं वो सारी कंप्लीट हो चुकी हैं पूरी तरह से। अब हम बिरयानी को दम देंगे। तो दम एक पर्शियन वर्ड है जिसका मतलब होता है एयर कुक्ड, मतलब स्टीम के थ्रू अब हम इसे कुक करेंगे और बिल्कुल स्लो फ्लेम पे कुक करेंगे। तो मैंने एक तवा ले लिया है, उसके ऊपर मैंने इस बर्तन को रखा है ताकि बहुत ही स्लो फ्लेम हो और स्टीम अच्छी आए इसके अंदर।
यहाँ पर गैस का फ्लेम है वो बिल्कुल स्लो कर देना है, क्योंकि स्लो फ्लेम पे ही फ्लेवर्स डेवलप होते हैं। हाई फ्लेम पर खाना पकता है और स्लो फ्लेम पे फ्लेवर्स डेवलप होते हैं।
तो यहाँ पे बिरयानी के जो हैं वो रियल फ्लेवर्स डेवलप होंगे। तो इसे मैंने आटे का डो बना के इसके चारों तरफ, बर्तन के चारों तरफ से लगा दिया है। और अब मैं इसके ऊपर इसका ढक्कन रख दूंगी। तो इसी टेक्निक को बोलते हैं बिरयानी को दम देना, इसीलिए इसका नाम है chicken dum biryani. तो इस टेक्निक से चिकन जो है और चिकन के अंदर जो मसाले और बाकी सब कुछ हमने डाला है, केवड़ा, Kesar एंड एवरीथिंग, वो सारे जो फ्लेवर्स हैं वो राइस के अंदर ट्रांसफ़र हो जाएंगे।
तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से कवर कर दिया है ताकि कहीं से भी स्टीम बाहर ना आए। और अब हम इसे 40 टू 50 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर कुक करेंगे।
और यहाँ पर जो है वो 50 मिनट हो चुके हैं और मैंने इसका कवर निकाल लिया है।
तो यहाँ पे जो चावल हैं जो सेवेंटी परसेंट तक कुक थे, वो पूरे हंड्रेड परसेंट अच्छे से कुक हो गए हैं। और राइस का जो फ्लेवर है वो चिकन के अंदर और चिकन का जो फ्लेवर है और उसके जो सारे स्पाइसेस थे वो राइस के अंदर ट्रांसफ़र हो जाते हैं। और जैसे ही ढक्कन खोलो बहुत ही अच्छी स्ट्रॉन्ग खुशबू आती है इसके अंदर से। और अब मैं इस बर्तन का बॉटम आपको दिखाती हूँ। तो बिरयानी नीचे से लगनी नहीं चाहिए, बॉटम बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। तो यहाँ पर बॉटम बिल्कुल क्लियर है, बिरयानी कहीं से भी नहीं चिपकी है। तो ये बेनिफिट है कि जब आप बर्तन के नीचे तवा डाल के डबल लेयरिंग कर देते हैं तो बिरयानी कहीं से भी नहीं लगती और बॉटल बिल्कुल क्लियर रहता है। तो बिरयानी बिल्कुल रेडी है अब सर्व करने के लिए। तो यहाँ पर बिरयानी की जो खुशबू होती है वो आपकी क्रेविंग को और भी ज़्यादा बढ़ा देती है। तो यहाँ पर बिरयानी हो चुकी है सर्व। और यहाँ पर आप देख सकते हैं राइस का एक एक दाना खिला हुआ है और एक दूसरे से चिपक भी नहीं रहा। तो यही परफेक्ट बिरयानी की पहचान होती है।
तो यहाँ पे चिकन जो है बिल्कुल सॉफ्ट, टेंडर और जूसी बना है। तो मैरिनेशन की यही इम्पोर्टेंस होती है, मैरिनेशन को टाइम देने की। तो जो मसाले हैं वो बिल्कुल अंदर तक चले गए हैं चिकन के यहाँ पर।
तो इस Chicken Dum Biryani को आप घर पे ज़रूर ट्राई करें। थोड़ा टाइम लगता है इसे बनाने में, पर इसके जो रिज़ल्ट्स आते हैं उससे टाइमिंग आप बिल्कुल भूल जाएंगे।
तो बिरयानी की क्लास यहीं पर होती है ख़त्म। जल्दी ही मिलती हूँ मैं आपसे एक न्यू एक्साइटिंग रेसिपी के साथ। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से प्रेस कर लें, इससे मेरी रेसिपी की अपडेट्स आपको मिलती रहेगी। Thank you so much.